हमेशे शांती की बात करने वाले भारत के खिलाफ मानो चीन और पाकिस्तान अब एक जुट होकर साजिश कर रहे हैं पहले पाकिस्तान बातों की भाशा नहीं समस्ता था और अब उसी रास्ते पर चीन भी चल रहा है और दोनों मिलकर सीमा पार बैठ कर भारत ते खिलाब शड्यंत्र रच रहे हैं चीन भारत को पूरी तरह से घेरने की तयारी की है और इसके लिए उसने साथ लिया है पाकिस्तान का वही पाकिस्तान जो चीन के कर्ज में डूबा है और शायद इसी लिए पाकिस्तान अब चीन की जी हुजूरी कर रहा है जो चाइना कहता है वो ऐसा ही पाकिस्तान कर रहा है कह सकते हैं कि दुम की तरह चीन के आगे पीछे कर रहा है अब सबसे बड़ा सवाल की आखिरकार ये दुनों देश विलकर कर क्या रहे हैं हम आपको ये बताते हैं चीन ने सेना के दो डिविजन की तैनाती भारतिय सीमा पर की है पाकिस्तान ने गिलगिट बाल्तिस्तान में अलोसी के पास अपने जवान तैनाती पाकिस्तान तो कभी सोच भी नहीं सकता कि भारत के खिलाफ हिमाकत करें हलाकि बीच-बीच में फुदकता जरूर है लेकिन असलियत ये है कि पाकिस्तान अपने दम पर कुछ नहीं कर सकता या तो वो अपने पाले हुए आतंकी संगठनों के कहने पर करता है या फिर अब चीन के कहने पर कर रहा है क्योंकि चीन के पूरे कर्ज में पाकिस्तान पूरी तरह से डूबा हुआ है चलिए सबसे पिल हम बताते हैं कि चीन की प्लाइनिंग क्या है क्या कुछ चीन सीमा पर कर रहा है सीमा पर चीन ने 20,000 जवानों की तैनाती की है नॉर्डन शिंजियांग प्रांत में अतुरिक डिविजन को भी लाने का फैसला चीन की ओर से किया गया है यानि की चीन कहीं न कहीं भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है तो इधर चीन चाल चल रहा है तो उसी के पीछे पीछे पाकिस्तान भी मानो दुम बना फिर रहा है और भारत के खिलाब उसने भी कुछ साजिश तयार की है एक तरह से कह सकते हैं कि भारत को डराने की उसे घेरने की एक कोशिश की है लेकिन पाकिस्तान को भी बखुबी पता है कि भारत डरने वाले देश में से है नहीं पाकिस्तान क्या कर रहा है यह हम आपको बताते हैं पाकिस्तान ने गिलगिट और बाल्टिस्तान इलाके में अपने 20,000 जवानों के तैनाती की है एर डिफेंस बैटरी को भी तैनात किया गया है तो कुल मिलाकर लबो लबाब ये है कि दोनों देश अब एक साथ मिल रहे हैं और घेरनी की तयारी हो रही है भारत को इसे दूसरी भाषा में अगर समझें तो भारत के खिलाब Two War Front की साजिश हो रही है चीनी आदमी ने आतंग की संगठन अलबदर से भी संपर्थ किया है जम्मू कश्मीर में हिंसा फैलाने की साजिश संभव है भारत को ये अच्छे से पता है कि चाइना क्या कुछ कर सकता है और चाइना किसका किसका सहारा ले सकता है उसके दोस्त अभी बचे हैं नेपाल और साथी साथ पाकिस्तान लेकिन भारत के साथ अगर हम बात करें तो अमेरिका रशिया ये तमाम ऐसे बड़े देश हैं सुपरवावर हैं जो भारत को हर तरीके से हम कह सकते हैं कि मजबूती देंगे उनका साथ देंगे पाकिस्तान और चाइना ये जो मिलकर अपनी साजिश रच रहे हैं उसके खिलाब भारत ने भी अपनी तैनाती कर ली है अपनी तयारी पूरी कर ली है लेकिन सारी जानकारी हम आपको नहीं बताएंगे क्योंकि कुछ चीजे कॉन्फिडेंचिल भी रखी जानी चाहिए ताकि नाभी ये जो प्लैनिंग है वो कहीं से बाहर ना सके है फ़ियर चाहिए है फ्याँ हो उसे ये नहीं भूलना चाहिए कि यह नया हंदुस्तान है वही नया हंदुस्तान जिसंने air strike के जरीए पाकिस्तान को सबक सिखाया था साथी साथ सर्जिकल स्ट्राइक के जरीए पाकि उबर नहीं पाया है